A very good evening to all of you. आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत वेलकम करता हूं आज के इस प्रेजेंटेशन में, जहां पर बेसिकली मैं आपको ये बताने वाला हूं कि ZENIQ की फ्यूचर प्लानिंग क्या है। क्योंकि बार-बार मार्केट के अंदर से ये क्वेश्चन आता है कि सर अगर मार्केट में हब खत्म हो गए, क्योंकि जो अभी प्रोडक्ट के रूप में अवेलेबल है वो ओनरशिप है, पार्टनरशिप है इन फॉर्म ऑफ हब, मतलब आप क्लाउड सर्वर्स जो कि हाउसिंग हब कहलाते हैं ZENIQ के अंदर, आप उनको परचेज कर सकते हैं 20 इयर्स के लिए और आपको 20 साल तक लगातार अर्निंग देते हैं। और ये मात्र 5 लाख हब ही हैं, केवल 5 लाख हब ही हो सकते हैं इस blockchain के अंदर जहां से ये कॉइन माइन होने हैं, जिसमें से राइट now अभी लगभग 3 लाख के लगभग हब सेल आउट भी हो चुके हैं। अगर पूरे के पूरे हब बिक जाएंगे तो फिर ZENIQ के अंदर नेक्स्ट प्रोडक्ट क्या होगा या आगे चल के क्या-क्या चीजें इसमें सेल आउट होगी। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ZENIQ एक blockchain सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है। अपार्ट फ्रॉम जो कोलैबोरेशन Dubai गवर्नमेंट के साथ है इनका, उसके बाद आपका 4 मार्केट के अंदर कंपनी है, जैसे टूपान डॉट आई ओ जो कि एक ecosystem का डिफाई token है, डिफाई बेस्ड token है, जो कि यूएसए से बिलोंग करता है और वहां के सिक्योरिटी exchange काउंसिल से इकलौता वेरीफाइड token है, ZENIQ blockchain पर माइग्रेट हो रहा है और उसका वेबसाइट है टूपान डॉट आई ओ। आप ये जाके देख सकते हैं और बहुत सारी चीजें इसमें धीरे-धीरे करके अपग्रेड हो रही हैं। ये पूरा का पूरा ये जो token है ये शिफ्ट हो रहा है आपके ZENIQ blockchain के ऊपर। ये प्राइवेट कंपनी है एक, यूएसए से बिलोंग करती है और वहां के सिक्योरिटी exchange काउंसिल से वेरीफाइड token है। इकलौता ऐसा ecosystem का token है जो वहां से वेरीफाइड है और आपके ZENIQ blockchain पर आ रहा है। अपार्ट फ्रॉम that जो सेकंड पार्टनरशिप है वो है कॉइन वे वर्ल्ड। अगर आप इसकी बात करेंगे तो ये एक प्रकार का वॉलेट है, जैसे पेटीएम वॉलेट है, जहां पर हम अगर अपने आईएनआर डिपॉजिट कर दें, उसके बाद हम उस आईएनआर को बहुत सारे तरीके से लिक्विडेट कर सकते हैं। हम रिचार्ज करा सकते हैं, हम फास्टैग रिचार्ज करा सकते हैं, आप किसी को पेमेंट भी कर सकते हैं, आप परचेज कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से कॉइनवे वर्ल्ड एक प्रकार का वॉलेट है ऑस्ट्रिया के अंदर। ऑस्ट्रिया के अंदर जनवरी के फर्स्ट वीक में इनकी ZENIQ के साथ पार्टनरशिप हो रही है, मतलब ZENIQ की यूटिलिटी भी मार्केट के अंदर आ रही है, जो कि सबसे पहले ऑस्ट्रिया से चालू हो रही है। अगर किसी के पास ZENIQ कॉइन्स हैं तो वो बकायदा उनसे शॉपिंग भी कर सकता है, पेमेंट भी कर सकता है और एटीएम विड्रॉल भी कर सकता है। उसके बाद जो एक कंपनी और थी IFIBR, ये आपका एक कंपनी है जो क्विल्ट बनाती है। क्विल्ट का मतलब मेडिसिनल गद्दे बनाती है, जिसका हेल्थ पे एक बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है और आप हेल्दी रह सकते हैं अगर आपको अपनी वेल्थ का यूज करना है तो। ये पूरा का पूरा आपका जो प्रोडक्ट है आपके साफिर के डैशबोर्ड के अंदर भी अवेलेबल है। ये इनका सेकेंड प्रोडक्ट है जो सिस्टम के अंदर ऑन हुआ था, क्योंकि ये पूरी की पूरी मार्केटिंग blockchain टेक्नोलॉजी के कॉन्सेप्ट के थ्रू करना चाहते हैं, इसलिए एक वेल्थ का प्रोडक्ट भी आपके सिस्टम में इंप्लीमेंट हो चुका है और इसकी डिटेल आप वहां पर कैसे देखेंगे ये सारी चीजें मैं आपको यहां बताऊंगा। प्लस इसके क्या-क्या फायदे हैं, इसको किस तरीके से आप सिस्टम के अंदर ले सकते हैं, ये सारी चीजें आपको मैं अभी आपको साफिर के डैशबोर्ड के अंदर दिखाऊंगा। और साफिर के डैशबोर्ड के अंदर आज एक बहुत बड़ा चेंज भी हुआ है, तो वो चेंज मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा कि कल की डेट में आप किस प्रकार की कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं। तो ये इनका थर्ड पार्टनर है। जो फोर्थ पार्टनर है वो इनका है AVINOC. AVINOC बेसिकली आपका एक स्टार्टअप है एविएशन इंडस्ट्री का। अगर आप बात करेंगे, देखिए यहां पर nearly half of business jet owners accept an Uber style model in the next three years. कहने का मतलब यह है जिस प्रकार से ओला उबर आज की डेट में आपको प्राइवेट टैक्सीज बुक करा के देती हैं, इसी प्रकार से AVINOC है, ये आपके लिए अभी प्राइवेट जेट्स बुक करके देता है। अपना एक लॉयल्टी प्रोग्राम लेकर आ रहा है जिसका नाम वू है, वी डबल ओ इसका लॉयल्टी प्रोग्राम है। अगर कोई व्यक्ति इसके अंदर इस लॉयल्टी प्रोग्राम के तहत आपका कोई बुकिंग करता है तो आपको बदले में AVINOC token मिलेंगे और ये token आप ट्रेवल के लिए कर सकते हैं, आप पेमेंट कर सकते हैं, कंपनी इसको फ्यूलिंग के लिए यूज करेगी, मतलब बोथ साइड यूसेज है। तो ये अपना जो वू प्रोग्राम ला रहे हैं उसके अंदर ये आपका AVINOC token डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। इसका अगर आप पार्टनर्स की बात करेंगे तो ZENIQ इसका मेन पार्टनर है और आप बकायदा इसको देख सकते हैं AVINOC डॉट कॉम के ऊपर, ZENIQ के ऊपर। मार्केट के अंदर बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, ऐसे बहुत सारे मार्केट के अंदर कॉइन्स आ रहे हैं जो ये क्लेम कर रहे हैं कि उन्होंने ऐसा blockchain बनाया है जो अक्रॉस द चेन जाकर आपका सिस्टम के अंदर इंटीग्रेट हो सकता है। अगर वो Ethereum पे बना हुआ है तो हमारी blockchain पर भी चलेगा। पर मार्केट के अंदर लाइव इंटीग्रेशन आज तक आपने नहीं देखा होगा, केवल आप बातें सुन रहे हैं। लेकिन अगर आप ZENIQ की बात करेंगे तो ZENIQ ये कर चुका है। AVINOC और ZENIQ ने अभी अक्टूबर के अंदर ग्लोबल समिट 2021 जो आपका 23 अक्टूबर को स्टार्ट हुआ था, उसमें इनकी पार्टनरशिप की अनाउंसमेंट हुई थी और ये पूरा का पूरा माइग्रेट हो चुका अभी दिसंबर के अंदर। और ये आपका थर्ड प्रोडक्ट है जो ZENIQ के अंदर एक्टिवेट होने वाला है इन फॉर्म ऑफ स्टेकिंग। और आप देख सकते हैं AVINOC ने ZENIQ के बारे में क्या लिखा है कि ZENIQ offers negligible fees, a reasonable scaling model and it's compatible with Ethereum. ये Ethereum के साथ कंपेटेबल भी है। They all together providing the maximum speed we need. तो जो मैक्सिमम स्पीड की बात हो रही है वो ट्रांजैक्शन पर सेकंड की बात हो रही है, जो ZENIQ blockchain के ऊपर पचास हजार ट्रांजैक्शन पर सेकंड है। और यहां पर एक बात और लोगों को बताना चाहूंगा, कल भी मैंने एक बात बताई थी कि ZENIQ के लोगों के ऊपर आपको आर दिखेगा रजिस्टर्ड। इसका मतलब यह है कि इन्होंने इसका पेटेंट करा लिया है, ये लोगो यही यूज कर सकते हैं और कोई यूज नहीं कर सकता। और ये तभी पॉसिबल है जब ग्राउंड में कहीं कंपनी होगी। तो आज की डेट में ये टाई अप्स हैं जो ZENIQ के आप देख रहे हैं। मार्केट में बहुत सारे लोग बहुत सारी चीजें क्लेम कर रहे हैं, पर आपको लाइव एग्जांपल सेटअप नहीं कर सकते और यहां पे लाइव एग्जांपल सेटअप हो चुका है। और ये सारी चीजें जो आपका ZENIQ स्वैप है, जो डिसेंट्रलाइज स्वैप इनका आने वाला इसी महीने के एंड में प्लान है। AVINOC का जो प्रोडक्ट है ये भी आपके इसी महीने के एंड में एज अ स्टेकिंग के थ्रू आपको अवेलेबल होने वाला है। आपके पास आई फाइबर एक दिसंबर को ऑन हो चुका है, हब हब के पास पहले से है। तो ये सारे प्रोडक्ट के रूप में आपको सेम प्लेटफॉर्म सेम प्लान के अंदर एक्टिवेट होंगे। इसके अंदर जो सेकंड पार्ट है, जो ओसीएस इंटरनेशनल फाइनेंस लिमिटेड है, जिस कंपनी ने ZENIQ को फाइनेंस किया हुआ है वो इसकी फाइनेंसियर है। और थर्ड पार्ट यहां पर साफिर है जो इसकी मार्केटिंग कर रहा है, और जो इसका बिजनेस प्लान है वो ता उम्र सेम रहने वाला है। और आपको नए नए प्रोडक्ट मिलते रहेंगे, लेकिन प्रोडक्ट मिलेगा आपको वही जिसका कोलैबोरेशन ZENIQ के साथ होगा। ऐसे ही दो प्रोडक्ट आपके सिस्टम में ऑन होने वाले हैं, जिसमें से एक प्रोडक्ट आई फाइबर ऐड हो चुका है और वो आप जाके ZENIQ के अंदर शॉप के अंदर जाके हेल्थ टेक के अंदर जाके आप इसको देख सकते हैं। ये जो क्विल्ट है आप इसको खरीद सकते हैं और इसका डिस्ट्रीब्यूशन ठीक उसी बिजनेस प्लान के थ्रू है जो आपके हब के थ्रू होता है। मतलब अगर किसी ने 1490 का एक 1490 यूरो का एक गद्दा परचेस किया आपके डायरेक्ट में, तो उसका कमीशन वही बिजनेस प्लान के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट होना है जो आज तक आप देखते आ रहे हैं, जो कभी चेंज नहीं होने वाला है। अब इसके बाद अगर आप ओवरव्यू के अंदर जाएंगे तो आपको यहां पर Blockchain टेक के अंदर आपको दिख रहा है आपके हब्स, आपके हाउसिंग हब हैं blockchain टेक के अंदर। हेल्थ टेक के अंदर आपका आई फाइबर का प्रोडक्ट है। उसके बाद एनर्जी टेक के अंदर आपका AVINOC आने वाला है। और AVINOC का प्लान किस तरीके से काम होगा, किस तरीके से उसकी स्टेकिंग करी जाएगी उन टोकन्स की, और अगर आज इसके अंदर आप ध्यान दे लेते हैं तो क्या प्रॉफिट आपको आने वाला है, ये मैं आपको ये बताने के लिए आऊंगा। सबसे पहले मैं लेकिन आपको बताऊंगा प्लान, क्योंकि प्लान सुनना जरूरी है। अगर आप प्लान नहीं देखेंगे तो आपको AVINOC की स्टेकिंग भी नहीं समझ में आएगी। और आपको एक बात बता दूं, आज AVINOC लिस्ट हो चुका है आपका P to P B to B exchange के ऊपर, जहां पर उसकी लाइव ट्रेडिंग हो रही है। 40 सेंट का हाई मार चुका है और अभी लगभग 14 सेंट के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये वो exchange है जहां पर ये ट्रेड कर रहा है। और आप यहां पर देखेंगे तो जो 24 आवर का हाई है वो 40 सेंट का हाई भी मार चुका है और नाइट राइट now ये 14 सेंट के आसपास मूव ऑन कर रहा है। और लगभग कितना ट्रेडिंग वॉल्यूम आ चुका है, ये आज दोपहर साढ़े बारह बजे एक्टिवेट हुआ है। अब यही पूरा token आपका जो ये ZENIQ पे जा चुका है, जो Ethereum पे भी काम कर रहा है, ये स्टेकिंग के थ्रू आपके बिजनेस प्लान में एक्टिवेट हो सकता है। कैसे होगा, सबसे पहले हम देखते हैं बिजनेस प्लान। तो जैसा कि आप जानते हैं, हमारे पास पहले भी एक प्रोडक्ट है, दो प्रोडक्ट है। आपका हब है, मैंने हाई फाइबर आपको बता दिया जो आप सिस्टम के अंदर एक्टिवेट कर सकते हैं। और जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसका कुछ ऐसा है कि सिस्टम के अंदर तीन प्रकार की इनकम है। टोटल तीन प्रकार की इनकम में जो पहली इनकम है वो लेवल इनकम है, जो आपके नीचे 15 लेवल तक आती है और कंपनी यहां पे 53% डिस्ट्रीब्यूट करती है, 53%। कैरियर बोनस के अंदर 6% डिस्ट्रीब्यूट होता है और बोनस पूल के अंदर 10%, ऐसे करके टोटल 69% डिस्ट्रीब्यूट होता है जो भी सिस्टम के अंदर सेल होती है उसका। तो इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूशन है। यही हम बात करते हैं पहली इनकम की, लेवल इनकम। लेवल इनकम होती क्या है? अगर लेवल इनकम की अगर मैं बात करूं तो सपोज करो आप ए हैं, आप सिस्टम के अंदर बी को ऑन करते हैं और एग्जाम्पल के तौर पे ये हजार, हजार यूरो के साथ ऑन होता है, तो आपको सीधे सीधे नौ परसेंट नाइंटी यूरोज आते हैं। यूरोज में आती है आपको इनकम। आप जब चाहें उसको जिस भी कॉइन में, Litecoin, Ethereum, bitcoin dash, bitcoin में निकाल सकते हैं। बी सी को लेकर आता है, अगेन हजार से लेकर आता है, तो बी को आएगा नौ परसेंट और सी से ए को आएगा आठ परसेंट, अस्सी डॉलर, अस्सी यूरो की इनकम आएगी आपको। तो इस प्रकार से ये लेवल्स काम करते हैं। मतलब सपोज करो आप ए हैं तो आपके डेप्थ में जो पंद्रह लेवल पे ज्वाइनिंग आएगी उससे भी आपको दो परसेंट आना है।
और चाहे आपकी एक लेग हो, चाहे आपकी सौ लेग हो, चाहे आपकी हज़ार लेग हो, हर लेग से आपके नीचे डेप्थ तक पंद्रह परसेंट की, पंद्रह लेवल तक की इनकम, टोटल 53 परसेंट की इनकम आपको आ सकती है इस सिस्टम के अंदर। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इनकम आपको ये लेवल इनकम दे सकता है। पर अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी पूरी वन से लेके फिफ्टींथ लेवल तक, मतलब फ्रॉम टॉप टू बॉटम तक आप ये लेवल की इनकम ले पाए, इसके लिए यहां पर सेकेंड इनकम का प्रावधान है जो कि कैरियर लेवल है। मतलब जब भी आप एक रैंक अचीव करते हैं सिस्टम के अंदर, तो उसके बदले में कंपनी आपको वन टाइम एक बोनस देती है जो कि कैरियर बोनस कहलाता है। इसे लेने के लिए जो सबसे पहला रिक्वायरमेंट है, आपको साइन अप होना है। जैसे ही आप साइन अप होते हैं, मतलब आप किसी की रेफरल लिंक के साथ साइन अप हुए, आपको पहला रैंक न्यू मिल जाता है, ये वाला। सेकंड जो रैंक है इसका, वो आपको वैसे ही अलॉट हो जाता है, मतलब आपने अपनी आईडी एक्टिवेट करी और आपका पहला लेवल और आपका सेकंड लेवल ओपन हो जाएगा। आपके दो लेवल ओपन हो जाएंगे जैसे ही आप अपनी आईडी एक्टिवेट करेंगे, भले ही आप 100 यूरो से एक्टिवेट करें। उसके बाद जो अगली रैंक है वो है आपकी स्टार्टर। इसे बनने के लिए आपको दो डायरेक्ट करना रहता है और आपकी टीम के नीचे बिजनेस चाहिए रहता है 1500 यूरो का टोटल। आपके मैक्सिमम चार डायरेक्ट भी हो सकते हैं, पांच डायरेक्ट हो सकते हैं और सबके नीचे मिलाकर भी 1500 यूरो का बिजनेस हो सकता है। आप जैसे ही ये रैंक अचीव करेंगे, आपको सिस्टम 15 यूरो का बोनस फिर से देगा वन टाइम। उसके बाद जो रैंक है वो आपकी स्टार्टर प्लस है। इसे अचीव करने के लिए चार डायरेक्ट चाहिए, टोटल सेल चाहिए आपकी 5000 यूरो की। आपको कैरियर बोनस के रूप में 75 यूरो का कमीशन वन टाइम एक बार और मिलेगा। अब यहां पर एक बात बताना चाहूंगा कि अगर आप दो डायरेक्ट कर चुके हैं तो आपको प्लस टू और करना है, तो आपके ये चार डायरेक्ट हो गए। आप 1500 की सेल कर चुके हो, आपको प्लस 3500 यूरो की सेल और करना है, आपका हो गया 5000। मतलब एक्यूमुलेटिव टोटल पर यहां पे बिजनेस जाता है, बिजनेस कभी जीरो नहीं होता है। जहां आपने खत्म किया है वहां से आगे प्लस पे काउंटिंग शुरू होती है। जैसे अगर मैं बात करूं स्टार्टर प्लस पे बिजनेस आपने 5000 यूरो पे खत्म किया था, तो प्लस 5000 और चाहिए रूबी रैंक के लिए, टोटल 10000 यूरो का बिजनेस चाहिए इन टोटल। डायरेक्ट होने चाहिए सात। अगर आपके पास सात मिनिमम डायरेक्ट हैं और आपके नीचे 10,000 यूरो की सेल हो जाती है तो आपको रैंक मिल जाएगी रूबी और आपको वन टाइम का बोनस आएगा 300 यूरो का, प्लस आपको ग्लोबल पूल का एक शेयर भी मिलेगा यहां पर।
मतलब अगर आप ए हैं तो आपका पहला लेवल खुला, दूसरा लेवल खुला, तीसरा लेवल आपका स्टार्टर प्लस पे खुलता है और चौथा लेवल आपका रूबी पे खुलता है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है। फोर लेवल का, फाइव लेवल का मतलब यही है कि जैसे ही अगर आप next rank double ruby qualify करते हैं, जिसको क्वालिफाई करने के लिए 12 डायरेक्ट चाहिए, बीस हजार यूरो का बिजनेस चाहिए, दस हजार आप कर चुके हैं, दस हजार और करना है, 600 यूरो का कमीशन मिलेगा तुरंत, मतलब five fifty four thousand rupees आपके अकाउंट में वन शॉट आएंगे जो आप अगले सेकंड ही विड्रॉ कर सकते हैं और ग्लोबल पूल के दो शेयर्स भी आपको मिलेंगे। उसी के बाद की जो रैंक है वो सफायर है, मतलब यहां पे अगर आप छह लेवल की इनकम लेना चाहते हैं तो आपको सफायर रैंक क्वालिफाई करनी पड़ेगी और उसके लिए आपको डायरेक्ट बारह ही करना है। आप बीस हजार यूरो का बिजनेस कर चुके हैं, एट्टी थाउजेंड का बिजनेस प्लस और करना है, आपका टोटल बिजनेस एक लाख यूरो का हो जाएगा। आपको तीन हजार यूरो का कमीशन आएगा। थ्री थाउजेंड यूरो का मतलब आईएनआर में होता है दो लाख सत्तर हजार रुपए वन शॉट आएगा और लगभग दस ग्लोबल पूल के शेयर आपको मिल जाएंगे। जैसे जैसे यहां पर आपका रैंक्स बढ़ता जाएगा वैसे वैसे नए नए लेवल्स ओपन होते जाएंगे और आपको रिवॉर्ड अमाउंट भी बढ़ता जाएगा। जैसे अगर मैं डायमंड की बात करूं तो डायमंड कोई अचीव करता है तो उसके नौ लेवल ओपन हो जाते हैं और जो उसकी मिनिमम सेल है, रिक्वायर्ड है, वो टेन लाख यूरो है, दस लाख यूरो है। आपको कंप्लीट करना पड़ेगा अपने बारह तेरह डायरेक्ट के नीचे और आपको जो वन शॉट कमीशन आता है वो चालीस हजार यूरो का आता है, छत्तीस लाख रुपए एक बार में। अस्सी शेयर्स मिलते हैं आपको, अलॉट होते हैं आपके अकाउंट में तुरंत। तो इस प्रकार से जैसे जैसे आपके रैंक्स बढ़ते जाएंगे, आपकी लेवल्स बढ़ती जाएंगी, आपको पे आउट बढ़ता चला जाएगा और आपका प्रॉफिट ऑटोमेटिकली इंक्रीज होता चला जाएगा। तो किस हिसाब से आप यहां पे कमा सकते हैं आप खुद सोच सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम that, अब जो थर्ड इनकम है जो कि आपकी ग्लोबल पूल का बोनस है। कहने का मतलब यह है जो आप रूबी रैंक जब आप अचीव कर रहे हैं तो आपको एक ग्लोबल पूल का शेयर भी अलॉट हो रहा है। अब ये शेयर क्या है, कंपनी क्या करती है, अपना मंथली बिजनेस टेन परसेंट एक पूल में डालती है और जितने लोग अचीवर्स हैं उनसे डिवाइड कर देती है, तो एक ग्लोबल पूल शेयर की वैल्यू निकल के आ जाती है। अगर आप ये बात करेंगे तो हर महीने ये आपकी घटती बढ़ती रहती है और जैसा बिजनेस रहता है उस पर्टिकुलर, पर्टिकुलर मंथ का ऑल अराउंड द वर्ल्ड, ये आपकी उस हिसाब से उसकी वैल्यू आती है ऑन एन एवरेज। अभी लगभग अगर आप बात करोगे तो हंड्रेड यूरोस के पास एक शेयर की वैल्यू आ रही है। मतलब अगर आप रूबी हैं और आपने अभी दिसंबर के अंदर रूबी क्वालिफाई किया है, यही इकलौती ऐसी इनकम है जो अगले महीने आती है, क्योंकि पूरे महीने का बिजनेस, मतलब दिसंबर का बिजनेस जब पूरा हो जाएगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, उसके बाद आपको इसका पे आउट जनवरी में पांच से दस तारीख के बीच में मिलता है। तो दिसंबर पेड जनवरी, जनवरी पेड फरवरी। तो अगर आप दिसंबर रूबी रहते हैं, आप जनवरी के अंदर भी रूबी रहते हैं, आपके पास एक शेयर है, तो जो भी उसकी वैल्यू है वो अमाउंट अगले छह महीने तक आपको आता रहेगा। मतलब एक बार अगर आप रूबी बन गए तो अगले छह महीने तक एक शेयर के पैसे के लिए आप वैल्यू वैल्यू। अब सपोज करो दिसंबर आप रूबी रहते हो, जनवरी आप रूबी रहते हो, डबल रूबी आप बन जाते हो फेब के अंदर, फरवरी के अंदर आप डबल रूबी बनोगे तो इसका पे आउट आएगा मार्च के अंदर। मतलब अब आपके पास दो शेयर हैं, जो भी उसकी वैल्यू होगी वो नेक्स्ट सिक्स मंथ आएगी, अगले छह महीने आपका टाइमर रीसेट हो जाएगा। पर आपका जो रूबी का जो पे आउट है, जो एक शेयर का आ रहा था, ये रैंक आपके पास से खत्म हो गई। अब आपको आपका मतलब रूबी दो महीने तक आपने पे आउट लिया, अब आने वाले छह महीने तक आपको डबल रूबी के पे आउट के लिए आप एलिजिबल हो। अब डबल रूबी से सफायर तक मुझे आने में चार महीने का समय लग जाता है, तो मुझे चार महीने डबल रूबी का पे आउट मिलेगा। उसके चार महीने के बाद मैं एलिजिबल हो जाऊंगा सफायर के लिए, दस शेयर के हिसाब से पैसा आएगा। मतलब जैसे ही आप सिस्टम के अंदर अगली रैंक क्रैक कर लेते हैं, चाहे उस पर्टिकुलर मंथ में क्यों ना हो, आपको उस रैंक के हिसाब से अगले छह महीने तक आपको पे आउट आता रहता है। तो आप समझ सकते हैं ये कितनी बड़ी इनकम यहां पर आपको देने वाला है। अब मैं यहां पर बात करूंगा ये प्लान, मतलब इस प्लान के अंदर आपके पास अभी हब है। जब आप हब सेल आउट करते हो तो 1500 यूरो का एक हब जब बिकता है या उसके पार्ट बिकते हैं या मल्टीपल में बिकते हैं, तो उसका प्राइस सिस्टम में डिस्ट्रीब्यूशन होता है, पूरा काउंट होता है। अब मैं लेके चलता हूं आपको AVINOC के ऊपर। तो AVINOC जो token है वो बेसिकली स्टेकिंग के थ्रू हमारे पास अवेलेबल होगा। जब हम इसको स्टेकिंग पर लगाएंगे AVINOC token को, तो उसके बदले में हमें वही टोकन्स अपने आप मिलेंगे एज आ token के रूप में, और उसकी जो वैल्यू होगी उसके हिसाब से हम उसको कैश आउट करा पाएंगे। तो जो स्टेकिंग का पीरियड है, मतलब साफिर का सेम प्लान रहने वाला है, लेकिन स्टेकिंग का जो पीरियड है आप समझिए किस प्रकार से काम करना पड़ेगा। तो स्टेकिंग का जो पीरियड है एक साल, तीन साल, पांच साल, दस साल है। मतलब अगर आपके पास, ये मैं बताता हूं, दस हजार token है और अगर आप उसको एक साल के लिए स्टेक करते हैं तो तीन परसेंट, मतलब आपको तीन सौ कॉइन मिलेंगे पर ईयर।
लेकिन ये जो कॉइन आएँगे आपको डेली बेसिस पे आपके अकाउंट पे आएँगे, मतलब 0.8 कॉइन रोज आएगा। अगर 0.8 कॉइन रोज आ रहा है तो आज की जो वैल्यू है 0.15 सेंट के आसपास है, जो कि ग्यारह रुपए पच्चीस पैसे होती है। मतलब अगर आज आप कॉइन की वैल्यू की बात करोगे तो आपके ये जो दस हजार कॉइन है ये आएँगे एक लाख बारह हजार पांच सौ में। पर अगर आप इसको सिस्टम के अंदर साफिर प्लान के थ्रू अगर स्टेकिंग पर डालेंगे तो इसमें जो आपका बिजनेस काउंट होगा थर्टी परसेंट काउंट होगा, केवल तीस परसेंट, मतलब तैंतीस हजार सात सौ पचास रुपए का सिस्टम के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन होगा लेवल प्लान के अकॉर्डिंग, और उसी के अकॉर्डिंग आपका कैरियर बोनस बटेगा और उसी के अकॉर्डिंग आपका ग्लोबल पूल बटेगा। मतलब एक लाख बारह हजार पांच सौ के कॉइन हमने स्टेकिंग पे डाले हैं, लेकिन वो पूरा काउंट नहीं होगा, उसमें से केवल तैंतीस हजार सात सौ पचास रुपए का वॉल्यूम काउंट होगा हमारे स्टेकिंग पर। लेकिन उसका फायदा कल की डेट में हमें बहुत बड़ा मिलने वाला है। इसी प्रकार से अगर अब यही दस हजार कॉइन अगर आप तीन साल की स्टेकिंग पर डालेंगे तो आपको पांच परसेंट मिलेगा ईयरली, मतलब पांच सौ कॉइन मिलेंगे अगर आप दस हजार कॉइन स्टेकिंग पर डालते हैं। वन पॉइंट थ्री कॉइन डेली मिलेगा। वहां पर बिजनेस जो काउंट होगा फिफ्टी परसेंट बिजनेस काउंट होगा, मतलब एक लाख बारह हजार पांच सौ का अगर आपने वैल्यू का AVINOC token स्टेक किया है तो छप्पन हजार दो सौ पचास रुपए का बिजनेस वॉल्यूम काउंट होगा और यही पैसा आपका सिस्टम के अंदर बटेगा। लेकिन यही दस हजार कॉइन अगर आपने पांच साल के लिए स्टेक किया है तो लगभग आपको नाइंटी परसेंट बिजनेस काउंट होगा, नाइंटी परसेंट, और डेली आपको टू पॉइंट जीरो फाइव कॉइन आने हैं। यही कॉइन अगर आप दस हजार कॉइन पूरे दस साल के लिए सिस्टम में स्टेक करेंगे तो आपको दस परसेंट मंथली का रिटर्न मिल, ईयरली का रिटर्न मिलेगा। एक हजार कॉइन साल के आएंगे पर टू पॉइंट सेवन कॉइन आपको डेली आएगा, टू पॉइंट सेवन कॉइन। तो यहां पर स्टेकिंग के ऊपर है, अगर आप एक साल स्टेक करेंगे तो आपका जो वॉल्यूम है, जो बिजनेस वैल्यू है उसकी, जो कॉइन की वैल्यू है, प्राइस है, आईएनआर है, यूएसडी में, उसका तीस परसेंट काउंट होगा आपके टोटल बिजनेस में। वहीं अगर आप तीन साल के लिए करते हैं तो पांच परसेंट, फिफ्टी परसेंट काउंट होगा, और पांच साल के लिए करते हैं तो नाइंटी परसेंट काउंट होगा, और दस साल के लिए करते हैं तो आपका पूरा हंड्रेड परसेंट बिजनेस वॉल्यूम काउंट होगा। जितने की वैल्यू है AVINOC token की उतना पूरा काउंट होगा और उसी का पूरा सिस्टम में डिस्ट्रीब्यूट होगा।
अब इस तरीके से आपका सिस्टम के अंदर इनकी स्टेकिंग होने वाली है। अब जब मैंने आपको सबसे पहले AVINOC के बारे में अपडेट किया था, तब AVINOC 8 सेंट का था, 8 सेंट का था और ये 16 सेंट होने वाला है। एक महीने के अंदर ही इसने अपने आप को डबल कर लिया है। अगर किसी ने मेरे कहने पर अगर इसको एक महीने पहले, मतलब इसको 10 तारीख से अगर 14 तारीख के बीच में किसी ने इसको खरीदा है तो 8 सेंट का कॉइन आया होगा। और अगर उसने 10,000, अगर मैं इसको कैलकुलेट करूं, अगर उसने 10,000 token खरीदे हैं तो वो आए हैं 1,12,500 के। और 8 सेंट की मैं बात कर रहा हूं, 0.08, साठ हजार रुपए के आए हैं और आज इसका रेट जा चुका है। अगर आप 40 सेंट के हिसाब से देखें तो वो पैसा 3 लाख हो चुका है। और अगर आप अभी लाइव रेट के हिसाब से देखें जो 0.15 है, 15 सेंट है, उसके हिसाब से 1,12,500 हो चुका है। मतलब यही token अगर कल की डेट में मैं बोलता हूं दिसंबर 31 दिसंबर से सपोज करो इसकी स्टेकिंग चालू होती है, ये प्रोडक्ट अपने सिस्टम में ऐड होता है और अगर एक डॉलर का रेट पहुंच जाता है, मतलब 75 रुपए का एक कॉइन का रेट पहुंच जाता है, तो आपको यही token का प्राइस साढ़े सात लाख रुपए हो सकता है, साढ़े सात लाख रुपए। तो आप समझिए अगर token आज आप परचेज कर लेंगे और कल स्टेकिंग पर उस समय डालेंगे तो उसकी वैल्यू कनेक्ट होगी, उसकी वैल्यू के अनुसार आपका बिजनेस काउंट होगा, तो आपके व्यक्ति का मैक्सिमम पैसा आ सकता है बाहर बहुत कम समय में। अगर आज वो 10,000 token खरीद ले और अगर आज की रेट के हिसाब से चले तो जो उसको रिटर्न मिलने वाली है, अगर एक साल स्टेकिंग पे डालेगा तो वो आईएनआर में रिटर्न होगी। अगर आज के रेट के हिसाब चलें तो नौ रुपए चौबीस पैसे उसको डेली आने हैं। लेकिन अगर मैं बात कर लूं, ज्यादा बड़ी बात नहीं करूंगा, एक डॉलर का कॉइन हो गया तो यही आपको 60 रुपए की इनकम देगा per day, sixty rupees per day की इनकम आने लगेगी अगर आपने इस सिस्टम के अंदर एक साल की स्टेकिंग करी है। वहीं अगर आप 10 साल की स्टेकिंग करते हैं तो यही पैसा आपको 230 रुपए के हिसाब से मिलेगा और 205 रुपए डेली। लेकिन अगर सोचो फ्यूचर में जो प्राइस प्रेडिक्टेड है, जो प्राइस प्रेडिक्टेड है, इसका अभी जनवरी फरवरी के बीच में 10 टू 20 डॉलर, अगर आप सोचो अगर इसका प्राइस अगर 20 डॉलर टच डाउन कर जाता है, अगर इसका प्राइस 20 डॉलर टच डाउन कर जाता है तो आपको यही कॉइन पैसा देगा डेली में 1232 रुपए डेली। अगर आपने एक साल के लिए स्टेकिंग किए हैं 10,000 कॉइन, अगर आपने तीन साल के लिए किया तो दो हजार चौवन रुपए पर डे मिलेंगे, जो कॉइन की वैल्यू रहेगी अगर बीस डॉलर। अगर कॉइन की वैल्यू आपकी बीस डॉलर है और अगर आपने पांच साल के लिए स्टेक किया है तो तीन हजार बयासी रुपए पर डे मिलेंगे। और अगर आपने दस साल के लिए किया है और तो आपको ये पैसा मिलेगा चार हजार एक सौ नौ रुपए पर डे अगर बीस डॉलर का प्राइस चला जाता है तो। प्लस अगर आज ये कॉइन आप खरीदते हैं तो हो सकता है आपको बहुत सस्ते में मिले, बहुत सस्ते में। और कल की जब में जब स्टेकिंग में जाए तो उस वैल्यू की स्टेकिंग होगी जो उस दिन उस कॉइन प्राइस की होगी। पिछले महीने से अभी एक महीने के अंदर ये डबल हो चुका है। अब ये आपका बकायदा लिस्ट हो चुका है एक आपके लाइव प्लेटफॉर्म के ऊपर। प्लस आप इसको अभी जहां यूनिस्वैप पे ले रहे थे आप यहां पर जाके इसको देख सकते हैं कि एक डॉलर में अभी 7.27 कॉइन आ रहे हैं। जहां पहले आपके 14 कुछ कॉइन आ रहे थे, अब आपको 7.27 कॉइन मिल रहा है। तो आप इसको रोज चेक कर सकते हैं यूनिस्वैप के ऊपर और अभी आप AVINOC को देख सकते हैं। आप हाई देख लीजिए, मारा हुआ है तो डेफिनेटली कल इसको बैरियर को तोड़ेगा। 40 सेंट, एक डॉलर, दो डॉलर होते इसको रेट नहीं लगेगा। तो आप समझ सकते हैं कल की डेट में AVINOC कितना बड़ा गेम चेंजर होने वाला है ZENIQ के लिए। तो ZENIQ के साथ अभी चार कंपनी ने पार्टनरशिप करी है। आने वाले मंथ में, मतलब मैं जनवरी के लास्ट वीक की बात करूं तो 80 कंपनीज, 80 कंपनियां साइन अप करने वाली हैं ZENIQ के blockchain के साथ। ये एक रिपोर्ट आई है अभी, ये एक न्यूज है। तो आप समझिए ZENIQ का प्राइस कहां जाने वाला है, AVINOC का प्राइस कहां जाने वाला, और मार्केट में ये आपको सेम सेम साफिर बेनिफिट प्लान के अंदर, मतलब प्लान कभी चेंज नहीं होगा सिस्टम का अंदर, प्लान कभी चेंज नहीं होगा और सेम प्लान के अंदर आपको मल्टीपल प्रोडक्ट मिलेंगे, तभी यहां पर एक कैरियर बन सकता है। और अगर आप बात करेंगे तो ये जो यहां पर आप रैंक्स देख रहे हैं, एक जो ये रैंक्स हैं गो डबल गोल्ड डायमंड, इसके आगे तीन रैंक और इंट्रोड्यूस करी गई है। जो लास्ट रैंक इंट्रोड्यूस करी गई है उसका नाम है स्टार डायमंड की अगर मैं बात करूं, वहां पर बिजनेस चाहिए कंपनी को 4500 करोड़ का। यहां ये साढ़े चार सौ करोड़ का बिजनेस चाहिए डबल गोल्ड डायमंड के लिए आपकी पूरी टीम के नीचे। तो ठीक उसी प्रकार से लास्ट रैंक के लिए 4500 करोड़ का बिजनेस चाहिए आईएनआर रुपीस में। कंपनी ने वन टाइम पे आउट रखा है 200 करोड़ रुपीस का, 200 करोड़ रुपए का कैरियर बोनस आएगा आपको।
यहाँ डबल गोल्ड डायमंड पे आप देखिए 2.5 मिलियन, मतलब आपको 25 लाख यूरो मिलेंगे। 25 लाख यूरो का मतलब यह है आज की रेट में आपको जो रिवॉर्ड आएगा लगभग 23.5 करोड़ रुपीस वन शॉट आएगा। तो आप सोचिए कंपनी की कितनी बड़ी प्लानिंग है और कंपनी के सेम प्लान के अंदर आपको मल्टीपल प्रोडक्ट्स मिलने हैं, मल्टीपल एंट्रीज मिलनी है और मल्टीपल आप सिस्टम के अंदर काम करके अर्न कर सकते हैं। इतनी बड़ी प्लानिंग है और एक पहला ऐसा crypto का कंपनी है जो आपके ग्राउंड में रजिस्टर्ड है। और यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि साफिर और ZENIQ मिलके क्या करने वाले हैं, किस तरीके से काम कर रहे हैं। आप अपना अकाउंट सेक्शन के अंदर जाके टैक्स रिपोर्ट के अंदर क्लिक कर लेना, आपकी टैक्स रिपोर्ट जनरेट होने वाली है बहुत जल्दी। टैक्स रिपोर्ट का मतलब यह नहीं है कि आपको कहीं टैक्स देना है, आपकी कैलकुलेशन के लिए, मतलब जैसे अगर दिसंबर की मैं बात करूं, आप जब क्लिक करोगे तो आपको यहां पर यह दिखने वाला है कि आपने दिसंबर महीने के अंदर टोटल बिजनेस कितना किया। ये देखिए कैरियर बेनिफिट्स के रूप में कितना आपको प्रॉफिट आया, यूनी लेवल बेनिफिट्स के परफॉर्मेंस का बेनिफिट कितना आया, आपका वीडियो कॉन्टेस्ट अगर आपने जीता तो कितना बेनिफिट आया और आपने टोटल कितना कमाया। तो इस हिसाब से आपको अंदाजा हो जाएगा कि हर महीने आपको कितनी लेवल इनकम आ रही है, कितना कैरियर बेनिफिट आ रहा है। आपको कैलकुलेट करना, आपको अपनी इनकम ऑडिट करवानी है मंथली वाइज, तो आपके सिस्टम के अंदर आपको मिलने वाला है। पहला ऐसा कॉन्सेप्ट है crypto के अंदर जहां आपको ये फैसिलिटी अवेलेबल होगी। इनवॉइस तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, सिस्टम के अंदर अवेलेबल है। आपको बकायदा साफिर की तरफ से इनवॉइस दी जाती है, आपको बकायदा इसके अंदर आपको एड्रेस लिखा है, ईमेल आईडी लिखा है, कंपनी का रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा है, आपकी डिटेल लिखी हुई है पूरी अपने नाम पते के साथ। तो आप समझ सकते हैं कि ये किस प्रकार का कॉन्सेप्ट है और मार्केट के अंदर क्या भूचाल लाने वाला है। जो लोग ये कह रहे हैं कि ZENIQ आज की डेट में धीमा पड़ गया, सर धीमा आपकी सोच में पड़ा है, दुनिया में नहीं पड़ा है। दुनिया में तो ये मार्केट को इंडस्ट्री की दिशा और दशा दोनों बदलने वाला है और डेफिनेटली बदल रहा है। और आप इसके इंप्लीमेंटेशन खुद देख सकते हैं कि आपको इसके इंप्लीमेंटेशन कैसे दिख रहे हैं। तो बहुत सारी चीजें आने वाले मंथ एंड के लास्ट वीक से आपके जनवरी 15 तक आपको इतने सारे अपडेट मिलने वाले हैं साफिर के, ZENIQ के, कि आप शायद या मैं शायद उसको झेल भी ना पाऊं। कहने का मतलब साफ है कि इतनी सारी गुड न्यूज आने वाली है इस न्यू ईयर में। 2022 रॉकिंग ईयर होने वाला है फॉर द crypto lovers, अगर वो ZENIQ के साथ हैं, एक ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ हैं जहां पर आप अपना कैरियर पाथ डिफाइन कर सकते हो।
मैं आपको एक वर्ड यूज करूंगा जो मैं, मेरे एक साथी हैं, नाम तो नहीं बोलूंगा उनका, जो ये कहते हैं कि ये मार्केट के अंदर crypto का एमवे साबित होने वाला है। तो definitely this is the company जो डेफिनेटली कल की डेट में आपको एक रियल रियल आपको पैसिव इनकम जनरेट करके देगी लॉन्ग टर्म में, और आप बार बार इस सिस्टम के अंदर कमा पाएंगे। आपकी वही सेम टीम होगी, आपकी वही सब कुछ होगी, आप मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज के अंदर इसके अंदर पैसा कमाने वाले हैं। तो आप चीजें समझिए कि ZENIQ क्या है। मैंने AVINOC इसलिए नहीं बताया कि नया प्रोडक्ट है, मैं आपको यह बता रहा हूं कि फ्यूचर प्लानिंग क्या है। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आपको सेम कॉन्सेप्ट के अंदर मल्टीपल टाइम्स विनिंग का मौका मिलेगा और वो मौका आपको ZENIQ देता रहेगा, Safir देता रहेगा। तो आज के प्रेजेंटेशन में बस इतना ही। Thank you all of you, have a nice day, have a good day. कल फिर मिलते हैं। Thank you, thank you, thank you.